अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे अरबी के कुछ अच्छे अच्छे arabic वर्ड और कुछ लंबे लंबे सेंटेंस। तो चलिए बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला arabic वर्ड है क्या हाल है। क्या हाल है को अरबी में बोलेंगे केफ हाल। केफ हाल, केफ का मतलब होता है क्या और हाल का मतलब होता है हाल। क्या हाल है उसे अरबी में बोलेंगे केफ हाल। केफ हाल का मतलब हुआ क्या हाल है। क्या हाल है को अरबी में सुलोनिक भी बोलते हैं। क्या हाल है को अरबी में सुलोनिक भी बोला जाता है। सुलोनिक का मतलब हुआ क्या हाल है। सुलोनिक कहीं कहीं पे जो है सुलोनिक यूज़ होता है, लेकिन ज़्यादातर यूज़ केफ हाल होता है। केफ हाल का मतलब होता है क्या हाल है। अच्छा है, अच्छा है को अरबी में बोलते हैं तैब ज़ेन। तैब भी बोलते हैं और जेन भी बोला जाता है। जेन का मतलब हुआ अच्छा और तैब का मतलब भी हुआ अच्छा। तो अच्छा है को अरबी में तैब या ज़ेन बोला जाता है। अभी खाना खा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन अखिल। अलहिन अखिल। अलहिन का मतलब हुआ अभी और खाना खा रहा हूँ को अरबी में अखिल बोलते हैं। अखिल का मतलब हुआ खाना खा रहा हूँ। अलहिन अखिल यानी अभी खाना खा रहा हूँ। मुझे तनख्वाह चाहिए उसे अरबी में बोलेंगे अना एबी मास। अना एबी मास, या आप बोल सकते हैं अना इबगा रातिब। अना इबगा रातिब। अना का मतलब होता है मुझे, इबगा का मतलब होता है अभी और रातिब का मतलब होता है तनख्वाह चाहिए। और सॉरी, अना का मतलब हुआ मुझे और इबगा का मतलब होता है चाहिए और रातिब का मतलब हुआ तनख्वाह। अना इबगा रातिब यानी मुझे तनख्वाह चाहिए। अना एबी मास यानी मुझे तनख्वाह चाहिए। अना का मतलब होता है मुझे, एबी का मतलब होता है चाहिए और मास का मतलब होता है तनख्वाह। अना एबी मास यानी मुझे तनख्वाह चाहिए। तो ये दोनों वर्ड जो है मिलाकर बोल सकते हैं, या आप एबी रातिब बोलिए या आप एबी मास बोलिए, ये दोनों वर्ड मिलाकर आप बोल सकते हैं। मुझे भूख लगी है उसे अरबी में बोलेंगे अना जुआन। अना अना जुआन। अना जुआन का मतलब हुआ भूख लगी। जुआन का मतलब होता है भूख लगी है। अना का मतलब होता है मुझे। मुझे भूख लगी है उसे अरबी में बोलेंगे अना जुआन। अना जुआन यानी मुझे भूख लगी है। अभी नहा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन सब्बा। अलहिन सबा। अलहिन सब्बा का मतलब हुआ अभी नहा रहा हूँ। अलहिन का मतलब हुआ अभी और नहाना को अरबी में सब्बा बोलते हैं। सब्बा का मतलब हुआ नहाना। अलहिन सब्बा यानी अभी नहा रहा हूँ। अल अलहिन सब्बा यानी अभी नहा रहा हूँ। अभी जा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन रोह। अलहिन रोह। अलहिन का मतलब हुआ अभी और जा रहा हूँ को अरबी में रोह बोलते हैं। अलहिन रोह यानी अभी जा रहा हूँ। अभी खेल रहा हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन एलाब। अलहिन एलाब। अलहिन का मतलब हुआ अभी और खेलना को अरबी में एलाब बोलते हैं।
तो अभी खेल रहा हूँ उसे अरबी में अलहिन एलाब बोलते हैं। अलहिन एलाब यानी अभी खेल रहा हूँ। बाथरूम, बाथरूम को अरबी में हम्माम बोलते हैं। बाथरूम जो होता है, टॉयलेट जो होता है, उसे अरबी में हम्माम बोला जाता है। बाथरूम को अरबी में हम्माम बोलते हैं। अभी, अभी को अरबी में अलहिन बोलते हैं। अभी को अरबी में अलहिन बोला जाता है। अलहिन का मतलब हुआ अभी। दिखाओ, दिखाओ या दिखाओ को अरबी में वर्नी बोलते हैं, वर्नी। देखो, देखो को अरबी में सुफ बोला जाता है। देखो को अरबी में सुफ बोला जाता है। सुफ का मतलब हुआ देखो। सोने जा रहा हूँ उसे अरबी में बोलेगा रोह नोम। रोह नोम, रोह का मतलब होता है जा रहा हूँ और नोम का मतलब होता है सोने। तो सोने जा रहा हूँ उसे अरबी में रोह नोम बोलते हैं। ड्यूटी, ड्यूटी को अरबी में दवाम बोलते हैं। दवाम का मतलब हुआ ड्यूटी। कोई भी आप ड्यूटी कर रहे हो उसे अरबी में दवाम बोलेंगे, दवाम। मेरा ड्यूटी, मेरा ड्यूटी को अरबी में अना दवाम बोलते हैं। मेरा ड्यूटी यानी अना दवाम। अना दवाम का मतलब हुआ मेरा ड्यूटी। फ्रिज, फ्रिज को अरबी में तल्लाज़ा बोलते हैं। फ्रिज को अरबी में तल्लाज़ा बोलते हैं। तल्लाज़ा का मतलब हुआ फ्रिज। खोलो, खोलो को अरबी में फिक्की बोलते हैं। फिक्की का मतलब होता है खोलो या खोलना को अरबी में फिक्की बोला जाता है। फिक्की का मतलब हुआ खोलो। कोई भी चीज़ खोलना है उसे अरबी में फिक्की बोलते हैं। बंद कर दो, बंद कर दो को अरबी में तफ़ी बोलते हैं। तफ़ी का मतलब हुआ बंद कर दो। कोई भी चीज़ बंद करना है उसे अरबी में तफ़ी बोलेंगे। तफ़ी का मतलब हुआ बंद कर दो। चालू करना, चालू करना को अरबी में सगल बोलते हैं। सगल का मतलब हुआ चालू करना। चालू करना को अरबी में सगल बोलते हैं। काम जानते हो, काम जानते हो उसे अरबी में बोलेंगे सुगुल अरफ। सुगुल अरफ यानी काम जानते हो। सुगुल का मतलब होता है काम और जानते हो को अरबी में अरफ बोलते हैं। सुगुल अरफ यानी काम जानते हो। काम जानते हो उसे अरबी में सुगुल अरफ बोलते हैं। अभी काम करो, अभी काम करो उसे अरबी में बोलेंगे अलहिन सुगुल। अलहिन सुगुल। अलहिन का मतलब हुआ अभी और सुगुल का मतलब हुआ काम करो। तो अलहिन सुगुल यानी अभी काम करो। अभी काम करो को अरबी में अलहिन सुगुल बोलते हैं। घर पर हूँ, घर पर हूँ उसे अरबी में बोलेंगे बलबेत। बलबेत या बोलेंगे फिल बेत। फिल बेत यानी घर पर हूँ। घर पर हूँ को अरबी में फिल बेत या बलबेत बोला जाता है। रूम, रूम को अरबी में गुरफा बोलते हैं।
रूम को अरबी में गुरफा बोलते हैं। गुरफा का मतलब हुआ रूम। कोई भी एक रूम हो उसे अरबी में गुरफा बोलते हैं। क्या करो, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो उसे अरबी में बोलेंगे सुनो सव्वी। सुनो सव्वी। सुनो का मतलब होता है क्या और कर रहे हो को अरबी में सव्वी बोलते हैं। क्या कर रहे हो उसे अरबी में सुनो सव्वी बोलते हैं। रूम साफ कर रहे हो उसे अरबी में बोलेंगे नद्दाफ गुरफा। नद्दाफ गुरफा। नद्दाफ का मतलब होता है साफ करना और गुरफा का मतलब होता है रूम। रूम साफ कर रहे हो उसे अरबी में नद्दाफ गुरफा बोलते हैं। नद्दाफ गुरफा यानी रूम साफ कर रहे हो। रूम को यहाँ पे जो है गुरफा बोला जाता है और साफ करना को अरबी में नद्दाफा बोला जाता है। झाड़ू लाओ, अगर किसी से आप मंगवा रहे हैं कि झाड़ू लेकर आओ उसे अरबी में बोलेंगे जीब मुकम्मा। जीब मुकम्मा। मुकम्मा का मतलब होता है झाड़ू और जीब का मतलब होता है लाना। जीब मुकम्मा यानी झाड़ू लाओ। झाड़ू लाना को अरबी में जीब मुकम्मा बोलते हैं। झाड़ू लगा दो, अगर किसी से बोलना है कि भाई झाड़ू लगा दो उसे अरबी में बोलेंगे सवी मुकम्मा। सवी मुकम्मा यानी झाड़ू लगा दो। किसी से झाड़ू लगवाना है उसे अरबी में सवी मुकम्मा बोलेंगे। सवी का मतलब होता है करना या लगाना और मुकम्मा का मतलब होता है झाड़ू। कौन सी जगह पर, कौन सी जगह पर अगर झाड़ू लगाना है उसे अरबी में पूछेंगे वैन मुकान। वैन मकान। वैन मकान मतलब कौन सी जगह पर। वैन का मतलब होता है कौन सी और मकान का मतलब होता है जगह। कौन सा जगह लगाना है तो आप पूछेंगे ना वैन मकान। वैन मकान मतलब कौन सी जगह पे लगाएं, झाड़ू को कौन सी जगह पे लगाना है तो उसे अरबी में वैन मकान बोलते हैं। यह आदमी, यह आदमी को अरबी में बोलते हैं हादा नफ़र। हादा नफ़र। हादा का मतलब होता है यह और नफ़र का मतलब होता है आदमी। यह आदमी को अरबी में हादा नफ़र बोला जाता है। यह काम, यह काम को अरबी में बोलेंगे हादा सुगुल। हादा सुगुल यानी यह काम। हादा का मतलब होता है यह और सुगुल का मतलब होता है काम। यह काम को अरबी में हादा सुगुल बोलते हैं। दूर, दूर को अरबी में बाईद बोलते हैं। दूर को अरबी में बाईद बोलते हैं। दूर, दूर को अरबी में बाईद बोला जाता है। कोई आदमी अगर दूर है उसे अरबी में बोलेंगे अना बाईद। अना बाईद यानी मैं दूर हूँ। तो दूर को अरबी में बाईद बोला जाता है। पास, पास को अरबी में गरीब बोलते हैं। पास को अरबी में गरीब बोला जाता है। गरीब का मतलब हुआ पास। कोई इंसान अगर आपके पास आ रहा है तो अब वो बोलेगा अना गरीब। अना गरीब यानी मैं पास में हूँ। ये गरीब नहीं, वो जो पास में हो जाता है वो आप एकदम किसी के पास में जा रहे हैं तो आप बोलेगा अना गरीब मतलब मैं बहुत पास में हूँ। कब आओगे, कब आओगे उसे अरबी में बोलेंगे मीत ईजी। मीत ईजी। मीते का मतलब हुआ कब और आओगे को अरबी में ईजी बोलते हैं। मीत ईजी यानी कब आओगे।
मीत इजी यानी कब आओगे। तुम आए हो, तुम आए हो उसे अरबी में बोलेंगे इंत इजी, इंत इजी। इंते का मतलब हुआ तुम और आए हो को अरबी में इजी बोलते हैं। इंत इजी यानी तुम आए हो, तुम आए हो को अरबी में इंत इजी बोलते हैं। मुझे चाहिए, मुझे चाहिए उसे अरबी में बोलेंगे आना एब्बी, आना एब्बी। आना का मतलब हुआ मुझे और एब्बी का मतलब होता है चाहिए। मुझे चाहिए उसे अरबी में बोलेंगे आना एब्बी, आना एब्बी यानी मुझे चाहिए। तो आना एब्बी मुझे चाहिए। मेरा कपड़ा है, मेरा कपड़ा है उसे अरबी में बोलेंगे आना मलाबिस फ़ी, आना मलाबिस फ़ी। आना का मतलब हुआ मेरा और मलाबिस का मतलब होता है कपड़ा, फ़ी का मतलब होता है। मेरा कपड़ा है उसे अरबी में बोलेंगे आना मलाबिस फ़ी, आना मलाबिस फ़ी इसका मतलब हुआ मेरा कपड़ा है। बदलना, बदलना को अरबी में बदलेन बोलते हैं, बदलेन बोलते हैं। बदलेन, बदलेन का मतलब हुआ बदलना। कोई भी चीज़ अगर बदलना है, एक्सचेंज करना है या बदलना है उसे अरबी में बदलेन बोला जाता है। मैंने बदला है उसे अरबी में बोलेगा अना बदलेंती, अना बदलेंती, अना बदलेंती यानी मैंने बदला है। मैं बदला हूँ या मैं बदल बदल गया हूँ उसे अरबी में अना बदलेंती बोलेंगे। अना बदलेंती यानी मैंने बदला है। दूसरा है, दूसरा है को अरबी में बोलेंगे फ़ी तानी, फ़ी तानी। फ़ी तानी का मतलब हुआ दूसरा है। दूसरा है को अरबी में फ़ी तानी बोलते हैं। फ़ी का मतलब होता है और तानी का मतलब होता है दूसरा। दूसरा है उसे अरबी में फ़ी तानी बोला जाता है। नहीं है, नहीं है को अरबी में माफ़ी बोलते हैं। माफ़ी का मतलब हुआ नहीं है। नहीं है को अरबी में माफ़ी बोला जाता है। खुशी, खुशी को अरबी में साईद बोलते हैं। खुशी को अरबी में साईद बोलते हैं। साईद का मतलब हुआ खुशी। कोई भी चीज़ से आप खुश होते हो उसे अरबी में साईद बोलते हैं। कभी कभी को अरबी में मर्रा मर्रा बोलते हैं। कभी कभी को अरबी में मर्रा मर्रा बोला जाता है। मर्रा मर्रा का मतलब हुआ कभी कभी। दुखी, दुखी को अरबी में हजीन बोलते हैं। हजीन का मतलब हुआ दुखी। कोई भी इंसान अगर दुखी होता है उसे अरबी में हजीन बोलेंगे। हजीन का मतलब हुआ दुखी। अना हजीन यानी मैं दुखी हूँ। तो मैं दुखी हूँ को अरबी में अना हजीन बोलेंगे। अना का मतलब हुआ मैं और हजीन का मतलब होता है दुखी। अना हजीन यानी मैं दुखी हूँ। सोचा, सोचना को अरबी में फ़क्कर बोलते हैं। सोचो या सोचना को अरबी में फ़क्कर बोला जाता है। फ़क्कर का मतलब होता है सोचना। कोई भी चीज़ सोच रहे हो उसे अरबी में फ़क्कर बोलते हैं। लगा, लगा को अरबी में अहसब बोलते हैं। लगा या लगाना को अरबी में अहसब बोलते हैं। अहसब का मतलब हुआ लगा। कोई भी चीज़ अगर लगाना है या लगा है, आपको एहसास होता है हाँ मुझे लगा ऐसा, तो उसे अरबी में अहसब बोलते हैं। अहसब का मतलब हुआ लगा। ले लो, ले लो को अरबी में या दुख बोलते हैं।
ले लो को अरबी में या दुख बोला जाता है। या दुख का मतलब होता है ले लो। कोई भी चीज़ अगर लेना है उसे अरबी में या दुख बोलते हैं। या दुख का मतलब हुआ ले लो। मैंने देखा, मैंने देखा उसे अरबी में बोलेंगे अन सुफ। अना सुफ यानी मैंने देखा। अना का मतलब हुआ मैंने और देखा को अरबी में सुफ बोलते हैं। अना सुफ यानी मैंने देखा। मैंने देखा को अरबी में अना सुफ बोलते हैं। मैंने दिया, मैंने दिया उसे अरबी में बोलेंगे अना आती। अना आती यानी मैंने दिया। अना का मतलब हुआ मैंने और दिया को अरबी में आती बोलते हैं। कोई भी चीज़ अगर देना है उसे अरबी में आती बोलते हैं। अना आती यानी मैंने दिया। मैंने दिया को अरबी में अना आती बोलते हैं। मैं समझा, मैं समझा उसे अरबी में बोलेंगे अना फ़हम। अना फ़हम का मतलब हुआ मैं समझ गया या मैं समझा, उसे अरबी में अना फ़हम बोलेंगे। अना का मतलब हुआ मैं और समझना को अरबी में फ़हम बोलते हैं। अना फ़हम यानी मैं समझा। मैं बाहर गया था, मैं बाहर गया था उसे अरबी में बोलेंगे अना रोह बर्रा। अना रोह बर्रा यानी मैं बाहर गया था। अना का मतलब हुआ मैं, रोह का मतलब होता है गया था और बर्रा का मतलब हुआ बाहर। मैं बाहर गया था उसे अरबी में अना रोह बर्रा बोलते हैं। अना रोह बर्रा यानी मैं बाहर गया था। मैं पहले अंदर आया, मैं पहले अंदर आया उसे अरबी में बोलेंगे अना गबल फ़ी दाखिल। अना गबल फ़ी दाखिल। अना का मतलब हुआ मैं, गबल का मतलब होता है पहले और फ़ी का मतलब होता है है और दाखिल का मतलब होता है अंदर। मैं पहले अंदर गया उसे अरबी में बोलेंगे अना गबल फ़ी दाखिल। अना गबल फ़ी दाखिल उसे अरबी में मैं पहले अंदर गया उसे अरबी में अना गबल फ़ी दाखिल बोलते हैं। मैंने बोला, मैंने बोला को अरबी में अना कल्लम बोलते हैं। अना कल्लम यानी मैंने बोला। अना का मतलब हुआ मैंने और बोलना को अरबी में कल्लम बोलते हैं। अना कल्लम यानी मैंने बोला। मैं लाया हूँ, मैं लाया हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अना जीब। अना जीब यानी मैं लाया हूँ। अना का मतलब हुआ मैं और जीब का मतलब होता है लाया हूँ। मैं लाया हूँ उसे अरबी में अना जीब बोलते हैं। अना जीब यानी मैं लाया हूँ। भरोसा, भरोसा को अरबी में इतमाद बोलते हैं। भरोसा को अरबी में एतमाद बोला जाता है। अना एतमाद यानी मुझे भरोसा है, तो भरोसा को अरबी में एतमाद बोलते हैं। एतमाद का मतलब हुआ भरोसा। भरोसा को अरबी में यकीद भी बोला जाता है। अना यकीद यानी मुझे भरोसा है। भरोसा को अरबी में यकीद भी बोला जाता है। एतमाद और यकीद दोनों बोला जाता है।
भरोसा को अरबी में यकीद भी बोला जाता है। यकीन, यकीन को अरबी में इका इनाम बोलते हैं। अगर किसी पे यकीन है उसे अरबी में इनाम बोलते हैं। यकीन को अरबी में इनाम बोलते हैं। अरबी में बहुत सारा वर्ड है, आपको बस सीखना है, समझना है, जहाँ यूज़ है वहीं बोलना है। तो यकीन को अरबी में इनाम बोलते हैं। इनाम का मतलब हुआ यकीन। मुझे यकीन हो गया, उसे अरबी में बोलेंगे अना इनाम। बुद्धिमान यानी होशियार को अरबी में इंतज़ाकी बोलते हैं। इंतज़ाकी यानी तुम बुद्धिमान हो, तुम बुद्धिमान हो। जाकी का मतलब होता है बुद्धिमान। इंत इंतज़ाकी यानी तुम बुद्धिमान हो। बुद्धिमान को अरबी में इंतज़ाकी बोलते हैं। इंतज़ाकी यानी तुम बुद्धिमान हो। जाकी का मतलब हुआ बुद्धिमान। सब मालूम है, सब मालूम है उसे अरबी में बोलेंगे कुल्लू अरफ। कुल्लू अरफ यानी सब मालूम है। कुल्लू का मतलब होता है सब, अरफ का मतलब होता है मालूम है। सब मालूम है उसे अरबी में कुल्लू अरफ बोलते हैं।
तंबाकू, तंबाकू को अरबी में तब्बाख बोलते हैं। तब्बाक का मतलब हुआ तंबाकू। कोई भी तंबाकू है उसे अरबी जो हम लोग खाते हैं, सुरती बोलते हैं हम लोग यहाँ बिहार में, तो उसे अरबी में तब्बाख बोलते हैं। तब्बाख, तंबाकू को अरबी में तब्बाख बोलते हैं।
किसने बदला, किसने बदला उसे अरबी में बोलेंगे मीनू बदलेन। मीनू बदलेन होते हैं। जैसे मीनू का मतलब होता है किसने, और बदलना को अरबी में बदलेन बोलते हैं। तो किसने बदला उसे अरबी में मीनू बदलेन बोलते हैं। मैंने बदला, मैंने बदला उसे अरबी में बोलेंगे अना बदलेन। अना बदलेन, अना का मतलब हुआ मैंने, और बदला को अरबी में बदलेन बोलते हैं। मैंने बदला उसे अरबी में अना बदलेन बोलते हैं। अना बदलेन यानी मैंने बदला। और दूसरा है, और दूसरा है उसे अरबी में बोलेंगे बाद फी तानी। बाद फी तानी, बाद का मतलब हुआ और, फी का मतलब होता है है, तानी का मतलब होता है दूसरा, और दूसरा है उसे अरबी में बाद फी तानी बोलते हैं। दूसरा नहीं है, दूसरा नहीं है उसे अरबी में बोलेंगे माफ़ी तानी। माफ़ी तानी, माफ़ी का मतलब होता है नहीं है, और तानी का मतलब होता है दूसरा। दूसरा नहीं है उसे अरबी में माफ़ी तानी बोलते हैं। मैं बहुत खुश हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अना मर्रा साई। अना मर्रा साई, अना मर्रा साई यानी मैं बहुत खुश हूँ। अना मर्रा साई यानी मैं बहुत खुश हूँ। तो अना का मतलब हुआ मैं, मर्रा का मतलब होता है बहुत, और खुश को अरबी में साई बोला जाता है। अना मर्रा साई यानी मैं बहुत खुश हूँ। मैं दुखी हूँ, मैं दुखी हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अना हजीन। अना हजीन, अना हजीन का मतलब हुआ मैं दुखी हूँ। हजीन का मतलब हुआ दुखी। हजीन, हजीन, हजीन का मतलब हुआ दुखी। अना का मतलब हुआ मैं, मैं दुखी हूँ उसे अरबी में अना हजीन बोलते हैं। मैंने सोचा, मैंने सोचा उसे अरबी में बोलेंगे
अना फ़क्कर, अना फ़क्कर, अना का मतलब हुआ मैंने और सोचना को अरबी में फ़क्कर बोलते हैं। अना फ़क्कर यानी मैंने सोचा, अना फ़क्कर यानी मैंने सोचा, मैंने सोचा को अरबी में अना फ़क्कर बोलते हैं। मुझे लगा, मुझे लगा उसे अरबी में बोलेंगे अस, अह सब, अह सब का मतलब हुआ मुझे लगा, अह सब का मतलब होता है मुझे लगा, मुझे लगा को अरबी में अह सब बोलते हैं। मैंने लिया, मैंने लिया उसे अरबी में बोलेंगे अना यादुख, अना यादुख का मतलब हुआ मैंने लिया, अना का मतलब हुआ मैंने और लिया को अरबी में यादुख बोलते हैं। यादुख, अना यादुख यानी मैंने लिया, मैंने लिया को अरबी में अना यादुख बोलते हैं। मैंने देखा, मैंने देखा उसे अरबी में बोलेंगे अना सुफ, अना सुफ, अना सुफ यानी मैंने देखा, मैंने देखा को अरबी में अना सुफ बोलते हैं। मैंने दिया, मैंने दिया उसे अरबी में बोलेंगे अना आती, अना आती, अना का मतलब हुआ मैंने, दिया को अरबी में आती बोलते हैं। अना आती यानी मैंने दिया, अना का मतलब हुआ मैंने और देना को अरबी में आती बोलते हैं। मैंने दिया उसे अरबी में बोलेंगे अना आती। मैं समझा, मैं समझा उसे अरबी में बोलेंगे अना फ़हाम, अना फ़हाम। अना का मतलब हुआ मैं और समझना को अरबी में फ़हाम बोलते हैं। अना फ़हाम का मतलब हुआ मैंने समझा या मैं समझा उसे अरबी में अना फ़हम बोलते हैं। अना फ़हम का मतलब हुआ मैं समझा, अना फ़हम यानी मैं समझा। मैं को अरबी में आना बोलते हैं और समझना को अरबी में फ़हम बोलते हैं। मैं बाहर गया था, मैं बाहर गया था उसे अरबी में बोलेंगे अना रुह बर्रा, अना रूह बर्रा यानी मैं बाहर गया था। अना का मतलब हुआ मैं, रूह का मतलब होता है गया था और बर्रा का मतलब हुआ बाहर। मैं बाहर गया था उसे अरबी में बोलेंगे अना रूह बर्रा। मैं पहले अंदर आया उसे अरबी में बोलेंगे अना गबल दाखिल, अना गबल दाखिल। अना का मतलब हुआ मैं, गबल का मतलब होता है पहले और दाखिल का मतलब होता है अंदर आया। मैं पहले अंदर आया उसे अरबी में अना गबल दाखिल बोलते हैं। मैंने बोल बोला, मैंने बोला उसे अरबी में बोलेंगे अना कल्लम, अना कल्लम। अना कल्लम का मतलब हुआ मैंने बोला, अना का मतलब हुआ मैंने और बोला को अरबी में कल्लम बोलते हैं। अना कल्लम यानी मैंने बोला। मैं लाया हूँ, मैं लाया हूँ उसे अरबी में बोलेंगे अना जीब, अना जीब यानी मैं लाया हूँ। अना का मतलब हुआ मैं और लाया को अरबी में जीब बोलते हैं। अना जीब यानी मैं लाया हूँ। भरोसा, भरोसा को अरबी में एतमाद बोलते हैं। भरोसा, भरोसा को अरबी में एतमाद बोलते हैं। एतमाद का मतलब हुआ भरोसा। अगर आप किसी पे भरोसा कर रहे हो उसे अरबी में एतमाद होता है। भरोसा को अरबी में अकीद भी बोला जाता है। भरोसा को अरबी में अकीद भी बोला जाता है। अना अकीद यानी मुझे भरोसा है।
अना अकीद यानी मुझे भरोसा है, तो भरोसा को अरबी में अकीद बोलते हैं। यकीन, यकीन को अरबी में इनाम बोलते हैं। यकीन को अरबी में इनाम बोलते हैं। इनाम का मतलब हुआ यकीन। यकीन को अरबी में इनाम बोला जाता है। तुम बुद्धिमान हो, तुम बुद्धिमान हो उसे अरबी में इंतज़ाकी बोलते हैं। इंतज़ाकी यानी तुम बुद्धिमान हो। इंत का मतलब हुआ तुम और बुद्धिमान को अरबी में ज़ाकी बोलते हैं। इंतज़ाकी यानी तुम बुद्धिमान हो। तुम बुद्धिमान हो उसे अरबी में इंतज़ाकी बोलते हैं। मुझे सब मालूम है, मुझे सब मालूम है उसे अरबी में बोलेंगे अना कुल्लू अरफ। अना कुल्लू अरफ। अना का मतलब हुआ मुझे, कुल्लू का मतलब होता है सब और अरफ का मतलब होता है मालूम है। अना कुल्लू अरफ यानी मुझे सब मालूम है। चालाक, चालाक को अरबी में सातिर बोलते हैं। चालाक को अरबी में सातिर बोला जाता है। सातिर, सातिर का मतलब हुआ चालाक। सातिर लोग बोलते हैं ना, ये बहुत सातिर है, मतलब चालाक है। सातिर जो है वो Arabic वर्ड ही है, तो चालाक को अरबी में सातिर बोलते हैं। घमंडी, घमंडी को अरबी में मुतकब्बिर बोलते हैं। मुतकब्बिर, मुतकब्बिर का मतलब हुआ घमंडी। कोई इंसान घमंडी है उसे अरबी में मुतब मुतकब्बिर का मतलब हुआ घमंडी। घमंडी को अरबी में मुतकब्बिर बोलते हैं। घर में या बाहर उसे अरबी में बोलेंगे बेत वल्ला बर्रा। बेत वल्ला बर्रा। बेत का मतलब हुआ घर और वल्ला का मतलब होता है या में, बर्रा का मतलब होता है बाहर। घर में या बाहर उसे अरबी में बेत वल्ला बर्रा बोलते हैं। बेत वल्ला बर्रा का मतलब हुआ घर में या बाहर। घर पर आओ, घर पर आओ उसे अरबी में बोलेंगे ताल बेत। ताल बेत। ताल का मतलब होता है आओ और बेत का मतलब होता है घर पे। घर पर आओ उसे अरबी में ताल बेत बोलते हैं। साथ में आना उसे अरबी में बोलेंगे ईजी सवा सवा। ईजी सवा सवा। ईजी का मतलब होता है आना और सवा सवा का मतलब होता है साथ में। साथ में आना उसे अरबी में ईजी सवा सवा बोलते हैं। दुकान पर आओ उसे अरबी में बोलेंगे ताल बकाला। ताल बकाला। ताल का मतलब होता है आओ और बकाला का मतलब होता है दुकान। तो दुकान पर आओ उसे अरबी में ताल बकाला बोलते हैं। सिर्फ वह आए, सिर्फ वह आए उसे अरबी में खल्ली हुआ ईजी। खल्ली हुआ ईजी। खल्ली का मतलब होता है छोड़ो या रहने दो। सिर्फ हुआ का मतलब होता है वह और आए को अरबी में इजी बोलते हैं। सिर्फ वह आए उसे अरबी में बोलेंगे खल्ली हुआ इजी। खल्ली हुआ इजी। खल्ली हुआ इजी का मतलब हुआ सिर्फ वह आए। डॉक्टर के पास आओ, डॉक्टर के पास आओ उसे अरबी में बोलेंगे ताल तबीब। ताल तबीब। ताल का मतलब होता है आओ और तबीब का मतलब होता है डॉक्टर। डॉक्टर के पास आओ उसे अरबी में ताल तबीब बोलते हैं।
ताल तबीब का मतलब हुआ डॉक्टर के पास आओ। जल्दी करो, जल्दी करो उसे अरबी में बोलेंगे यल्ला सुरा, यल्ला सुरा, यल्ला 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 सुरा यानी जल्दी करो। यल्ला का मतलब होता है जल्दी और करना को अरबी में सुरा बोलते हैं। सुरा, यल्ला का मतलब होता है करो और सुरा का मतलब होता है जल्दी। जल्दी करो उसे अरबी में यल्ला सुरा बोलते हैं। हॉस्पिटल आओ, हॉस्पिटल आओ को अरबी में बोलेंगे ताल मुस्तशफ़ा, ताल मुस्तशफ़ा। ताल का मतलब होता है आओ और मुस्तशफ़ा का मतलब होता है हॉस्पिटल। हॉस्पिटल आओ उसे अरबी में ताल मुस्तशफ़ा बोलते हैं। मैं कर सकता हूँ उसे अरबी में बोलेंगे आना यकदर। यकदर का मतलब हुआ कर सकता हूँ। मैं कर सकता हूँ उसे अरबी में आना यकदर बोलते हैं। यकदर का मतलब हुआ मैं कर सकता हूँ। आना यकदर यानी मैं कर सकता हूँ। मैं कर सकता हूँ उसे अरबी में आना यकदर बोलते हैं। मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता उसे अरबी में बोलेंगे अना माई यकदर, अना माई यकदर। अना का मतलब हुआ मैं, माई का मतलब होता है नहीं और कर सकता को अरबी में यकदर बोलते हैं। मैं नहीं कर सकता उसे अरबी में अना माई यकदर बोलते हैं। कैसे करूँगा, कैसे करूँगा उसे अरबी में बोलेंगे केफ सवी, केफ सवी। केफ का मतलब होता है कैसे और करना को अरबी में सवी बोलते हैं। केफ सवी यानी कैसे करूँगा, कैसे करूँगा को अरबी में केफ सवी बोलते हैं। मैं नहीं करूँगा, मैं नहीं करूँगा उसे अरबी में बोलेंगे अना माई सवी, अना माई सवी यानी मैं नहीं करूँगा। अना का मतलब हुआ मैं, माई का मतलब होता है नहीं और सवी का मतलब होता है करना। मैं नहीं करूँगा उसे अरबी में अना माई सवी बोलते हैं। उसने क्या बोला, उसने क्या बोला उसे अरबी में बोलेंगे हुआ सुनो गुल, हुआ सुनो गुल। हुआ का मतलब होता है उसने और सुनो का मतलब होता है क्या और बोल बोलना को अरबी में गुल बोलते हैं। उसने क्या बोला, उस, उसने क्या बोला उसे अरबी में हुआ सुनो गुल बोलते हैं। वह कहाँ है, वह कहाँ है उसे अरबी में वैन हुआ बोलते हैं। वैन हुआ, वैन का मतलब होता है कहाँ और वह वह कहाँ है उसे अरबी में वैन हुआ बोलते हैं। वैन का मतलब होता है कहाँ और हुआ का मतलब होता है वह। वह कहाँ है उसे अरबी में वैन हुआ बोलते हैं। कब गया, कब गया है उसे अरबी में बोलेंगे मी ते रोह, मी ते रोह। मीते का मतलब होता है कब और गया को अरबी में रोह बोलते हैं। मी ते रोह उसका मतलब हुआ कब गया, कब गया है उसे अरबी में मी ते रोह बोलते हैं। कब आएगा, कब आएगा उसे अरबी में बोलेंगे मी ते इजी बोलेंगे। मी ते इजी यानी कब आएगा। मीते का मतलब होता है कब और आएगा को अरबी में इजी बोला जाता है। मीते इजी यानी कब आएगा।
आधे घंटे में आएगा उसे अरबी में बोलेंगे नुस साह ईजी। नुस साह ईजी। नुस का मतलब होता है आधा, साह का मतलब होता है घंटा, ईजी का मतलब होता है आएगा। नुस सा ईजी यानी आधे घंटे में आएगा। नुस सा ईजी यानी आधे घंटे में आएगा। सो गाइज ये वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक पे बात करते हुए। तब तक के लिए माँ सलामा। माँ सलामा का मतलब होता है बाय बाय।